आप देख रहे हैं अभिनेता मित्रुन चक्रवर्ती की कमाई के बारे में जी हां काफी अमेर हैं अभिनेता मित्रुन चक्रवर्ती जिनकी कमाई का आखड़ा जान कर आप हैरान हो सकते हैं ये अभिनेता कोई आवं जिन्दगी नहीं जीता बलके गाजाओं की तरह जीना पसंद करता है इनके लिए सुपरस्टार बनना बहुत मुश्किल रहा लेकिन जब इनने सुपरस्टार की उपाधी पाली तो जीवन शैनी में काफी बदलाफ की एक्टर के साथ साथ डांसर के तौर पर अपनी पहचान बनाने वाले मिठुन्दा को बच्पन से ही एक्टिंग का बहुत शौफ था इसी तरह उन्होंने तीन सो पचास फिलमों में खूल नाम कमाया अपने डेब्यू फिल्म म्रग्या के लिए मिथुन ने नेशनल अवार्ड भी पाया था मिथुन्दा ने हिंडी ही नहीं बलके बंगाली और उडिया भाशा में भी फिल्में की है मिथुन्दा की जिंदगी में कई मुश्किल दोर भी आए इतने बड़े स्टार का सबसे मुश्किल वक्त 1993 से लेकर 1998 के बीच का था जब उनकी लगादा फिल्में फ्लॉप हो रही थी इस दोरान उनकी एक साथ 33 फिल्में फ्लॉप होई हैलन के असिस्टिंट भी रह चुके थे मिथुन और उन्होंने तब एक इंटर्वियो में कहा था कि मुझे नहीं पता रहता था क्यों मुझे दूसरे टाइम की रूटी मिलेगी भी या नहीं मिथुन्दा ने वैसे तो कभी फिल्मों में काम नहीं करना छोड़ा लेकिन उन्होंने अपना बिजनिस भी सेटल कर लिया मिथुन एक एक्टर के साथ सफल बिजनिस मैन बन कर उवरे हैं वो मोनार्ठ ग्रुप के मालिक है मिथुन का लगजरी हूटल का बिजनिस है मिथुन के ऊटी और मसूरी सहित कई जगाहों पर हूटल्स है मिथुन का अपना एक प्रडाक्शन हाउस भी है बिना फिल्में किये ही मिथुन हर साल दो सो चालिस करोड रूपे कमा लेते हैं इतना ही नहीं मिथुन्दा का लिमका बुक और गनीज बुक में भी नामदर्ज है मिथुन्दा गरीबों के मदद करने से भी कभी पीचे नहीं हटते वो एक सोशल वुकर है हमें उमीद है कि अपने फेवरेट स्टार से जड़ी ये ख़वरें आपको पसंद आई होंगी हमें कॉमेंट में जरूर बताएं कि मिथुन्दा की कमाई का ये आकड़ा जान गर आपको कितना बड़ा जटका लगा है और साथ-साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले टॉपनीज की रिपोर्ट